मूवी की शुरुआत में हम साकुरा को देखते हैं, जो कि एक pharmacist है। साकुरा बहुत दयालु और अपने काम को दिल से करती है, अपने काम को अपने परिवार से भी बढ़कर मानती है। कभी-कभी तो अपना काम पूरा करने के लिए वो देर रात तक काम करती रहती है, जिस वजह से उसका परिवार उस पर नाराज भी होता है। लेकिन साकुरा को इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तो बस लोगों की मदद करना चाहती है। एक रात वो अपनी लैब में काम कर रही थी कि अचानक एक अजनबी शख्स उसके दरवाजे पर आया और साकुरा को शूट कर दिया। साकुरा का चेहरा उल्टी दिशा में था, इसीलिए वो गोली उसकी कमर में से होती हुई उसके सीने से बाहर निकल गई। अब गोली लगी है तो साकुरा के शरीर से तेजी से खून बाहर आना चाहिए था, लेकिन वहाँ कुछ अजीब सी घटना घटी। अचानक उस लैब का समय रुक गया और साकुरा के सामने मौत के देवता शिनिगामी प्रकट हुए। साकुरा आश्चर्य से ये सब देख रही थी। शिनिगामी ने उससे कहा कि वो मरने वाली है, लेकिन फिर भी वो उसे अंतिम पंद्रह सेकंड दे सकते हैं ताकि वो उसके खूनी को पहचान सके। ये काम बहुत ही मुश्किल है क्योंकि सिर्फ पंद्रह सेकंड्स में अपने खूनी को पहचानना साकुरा के लिए आसान नहीं होने वाला था। लेकिन साकुरा अपने कातिल को देखना चाहती है, वो ये जानना चाहती है कि आखिर किसने उसे इतनी बेरहमी से मारा है। साकुरा का मानना है कि वो एक अच्छी इंसान है जिसका कोई दुश्मन नहीं है। ये सुनने के बाद शिनिगामी ने साकुरा को दिए जाने वाले पंद्रह सेकंड्स के नियम बताना शुरू किए। उन्होंने बताया कि जैसे ही वो टाइमर शुरू करेंगे, साकुरा को अपने खूनी की पहचान करनी होगी। हालांकि वो जब चाहे उस टाइमर को पॉज कर सकती है। इसका मतलब वो उसके एक टास्क को पूरा करके फिर टाइमर पॉज कर सकती है ताकि वो उसके अगले कदम के बारे में सोच सके। इस नियम को सुनने के बाद साकुरा को खुद पर भरोसा बढ़ गया कि वो ये मिशन पूरा कर सकती है। अगले सीन में टाइमर फाइनली शुरू हुआ और साकुरा ने उसके पहले टास्क को पूरा करने की कोशिश की, जो था पीछे मुड़कर अपने खूनी को देखना। लेकिन बदकिस्मती से क्योंकि उसे गोली लगी थी, इसीलिए जैसे ही टाइमर ऑन हुआ उसे बहुत तेज दर्द का सामना करना पड़ा। उसे इतना दर्द हुआ कि उसने जल्दी से टाइमर को पॉज करने को कहा। इस सब में एक सेकंड बीत चुका था। अब साकुरा के लिए ये काम और भी मुश्किल हो गया था क्योंकि अब उसके पास केवल चौदह सेकंड ही बचे थे। हालांकि उसने हार नहीं मानते हुए अपने शरीर के अंदर की सारी ताकत इकट्ठी की और टाइमर फिर से शुरू होते ही वो पीछे मुड़ गई। उसे ये देखकर ताज्जुब हुआ कि उसे गोली मारने वाली किम है। किम उसकी एक पुरानी क्लाइंट की बेटी है। तब ये खुलासा हुआ कि किम की माँ को डिप्रेशन था, जिस वजह से वो साकुरा से हमेशा दवाइयाँ लेती रहती थी। कई महीनों के इलाज के बाद भी उसकी हालत में कोई सुधार नहीं हुआ। तब साकुरा ने उसे स्ट्रॉन्ग डोज वाली दवाइयाँ दी। बदकिस्मती से एक दिन किम की माँ ने ज्यादा दवाइयाँ खा ली, जिस वजह से उसकी मौत हो गई। किम ने फर्श पर पड़ी अपनी माँ की लाश देखी और वो पूरी तरह से टूट गई। तभी उसने साकुरा से बदला लेने का फैसला कर लिया। फिर कहानी प्रेजेंट में आई, जहाँ साकुरा समझ गई कि किम ने उसकी माँ की मौत का बदला लेने के लिए ही ऐसा किया है। अब क्योंकि साकुरा निर्दोष है, इसीलिए वो चाहती है कि पुलिस को यह पता चले कि किम ने उसे गोली मारी। अब साकुरा का एक ही उद्देश्य है, किम को उसके खून के इल्जाम में फंसाना।
भले ही टाइमर में अब लगभग तेरह सेकंड से बचे थे, लेकिन साकुरा ने ऑलरेडी कुछ सोच लिया था। ज्यादा समय ना गवाते हुए उसने टाइमर को रीस्टार्ट किया और जमीन पर पाउडर फेंक दिया। इसके बाद उसने लाइट्स का रिमोट उठाया और सारी लाइट्स ऑफ करके पूरे कमरे में अंधेरा कर दिया। ये सब करने का कारण था कि जब किलर उस रूम में आएगा तब वो गलती से उस पाउडर पर अपना पैर रख देगा, जिससे उसके जूतों के निशान वहां छूट जाएंगे। इससे पुलिस को खूनी तक पहुंचने में मदद मिलेगी। साकुरा ने ये टास्क सिर्फ दो सेकंड में ही पूरा कर दिया, लेकिन अभी भी उसे लग रहा था कि इतना काफी नहीं है, इसीलिए उसने एक बार फिर टाइमर शुरू किया और जल्दी से अपने काम करने वाली टेबल की तरफ भागी। उसने एक मार्कर उठाया और टेबल पर किलर का नाम लिख दिया। जब उसने टाइमर पॉज किया तब तक सिर्फ आठ सेकंड ही बचे थे। शिनिगामी जो ये सब होता हुआ देख रहे थे, उन्होंने कहा कि ये आइडिया बहुत आसान है क्योंकि किम आसानी से टेबल पर उसका नाम देख लेगी और वो अपने नाम को बिगाड़ देगी। हालांकि साकुरा ने जवाब दिया कि वो भी यही चाहती है। ये कहते हुए उसने दोबारा टाइमर ऑन किया और टेबल पर रखे फूलों के गुलदस्ते को टेबल पर तोड़ा और उन फूलों से किम का लिखा नाम ढक दिया। इसके बाद उसने वो मार्कर दूर फेंक दिया ताकि वो मार्कर खूनी को ना मिल सके। तब साकुरा ने कहा कि अगर किम ने अपना नाम हटाना और बिगाड़ना चाहा तो उसे टेबल पर रखे दूसरे मार्कर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, और क्योंकि टेबल पर रखे दूसरे मार्कर की इंक अलग है इसीलिए पुलिस ये बात आसानी से समझ जाएगी। शिनिगामी को साकुरा का ये आइडिया काफी शानदार लगा, लेकिन उन्होंने कहा कि खूनी इतनी आसानी से उसके जाल में नहीं फंसने वाला और उसे कुछ और भी करना होगा। अब साकुरा के पास केवल सात सेकंड से बचे थे। ये सुनकर साकुरा थोड़ी परेशान हो गई, लेकिन तभी उसके दिमाग में एक और आइडिया आया। उसने एक बार फिर टाइमर ऑन किया और दो गुलाब के फूलों को इलेक्ट्रिक सॉकेट में डाल दिया। इसके बाद उसने पास रखी पानी की बाल्टी को लात मारकर सारा पानी जमीन पर फैला दिया। जितने समय में उसने ये सब किया, अब उसके पास केवल पांच सेकंड ही बचे थे। साकुरा को यकीन था कि उसका ये प्लान जरूर काम करेगा। उसने बताया कि वो गुलाब के फूल टेबल पर लिखे किम के नाम के ऊपर पड़े हैं, इसीलिए जब वो उन फूलों को हटाने के लिए उन्हें टच करेगी तब जमीन पर पड़े पानी की वजह से उसे इलेक्ट्रिक शॉक लगेगा और उस शॉक से खूनी भी मारी जाएगी। ये सब सुनकर मौत के देवता भी बहुत प्रभावित हुए और तालियां बजाने लगे। लेकिन साकुरा इतना सब करने के बाद भी संतुष्ट नहीं हुई। बचे हुए पांच सेकंड्स का इस्तेमाल करके वो पुलिस के लिए और भी सुराग छोड़ना चाहती है। हालांकि जैसे ही वो कुछ करने के लिए टाइमर ऑन करती है कि तभी कुछ भयानक घटना घट जाती है। उस खूनी ने एक बार फिर साकुरा के सीने में गोली मार दी। तब ये खुलासा हुआ कि पहले जब साकुरा घूमी थी तब किम को लगा कि वो उस पर हमला करने वाली है और वो कोई रिस्क लेना नहीं चाहती थी, इसीलिए उसने साकुरा को दोबारा गोली मार दी। अब साकुरा मौत की कगार पर है और टाइमर में भी सिर्फ 0.6 सेकंड ही बचे थे। शिनिगामी तब साकुरा के पास आए और उसे हार मान जाने के लिए कहा, क्योंकि अब जो समय बचा था वो इतना काफी नहीं था कि साकुरा कुछ कर पाए। साकुरा ने अपनी किस्मत को अपना लिया, लेकिन मरने से पहले वो चाहती है कि किम को सारी सच्चाई का पता चले, इसीलिए उसने अपने शरीर के अंदर मौजूद पूरी ताकत इकट्ठी की और वो जमीन पर गिर गई। साकुरा ने एक एनवेलप को अपने हाथों में जकड़ लिया उस एनवलप में जरूर कोई रहस्य की बात छिपी हुई थी। साकुरा ने मार्कर उठाया ताकि वो किम के लिए एक मैसेज छोड़ सके, लेकिन वो कुछ लिखना शुरू करती उसके पहले ही टाइमर खत्म हो गया और साकुरा की डेथ हो गई। अगले सीन में किम धीरे लेकिन सावधानी से उस रूम के अंदर आई। जब उसने रूम की हालत देखी तो वो जल्दी समझ गई कि साकुरा ने उस रूम में कई बदलाव किए हैं। हालांकि किम एक स्मार्ट लड़की है, इसीलिए उसने अपने फुटप्रिंट को छिपाने के लिए अपना शूज निकाल कर साकुरा के स्लीपर्स पहन लिए और उस रूम के अंदर गई। इसके बाद उसने बिखरी पड़ी टेबल पर अपना नाम लिखा देखा तो उसने अपना नाम बिगाड़ने का फैसला किया। हालांकि जैसे ही उसने वहां का मार्कर उठाया उसे जल्दी समझ आ गया कि ये वो मार्कर नहीं है जिससे उसका नाम लिखा हुआ है। उसने जल्दी से आसपास देखा और किस्मत से उसे वही सही वाला मार्कर मिल भी गया। इस तरह से किम ने उसके लिए बिछाए दो जाल को तबाह कर दिया। अब उसे टेबल पर लिखे उसके नाम को बिगाड़ना था, लेकिन जैसे ही उसने टेबल पर रखे फूलों को टच किया तो उसे इलेक्ट्रिक शॉक लगा। उस शॉक की वजह से किम की जान तो नहीं गई, लेकिन वो बेहोश हो गई। कुछ घंटों बाद सिक्योरिटी गार्ड्स के आने की आहट से किम की आंख खुली। उसने जल्दी से वो मार्कर उठाया और टेबल पर लिखे उसके नाम को तहस नहस कर दिया ताकि पुलिस को उसके खिलाफ कोई सबूत ना मिल सके। लेकिन जैसे ही वो वहां से जाने लगी कि तभी उसने सारुका के हाथ में एक एनवलप देखा। किम को लगा कि ये उसके खिलाफ कोई सबूत हो सकता है, इसीलिए उसने वो एनवलप उठा लिया और दूसरे रूम में चली गई और उस एनवलप को ओपन किया। उस एनवलप में एक लेटर था जिसे पढ़ने के बाद किम रोने लग गई। तब खुलासा हुआ कि वो लेटर उसकी माँ का था। उसकी माँ काफी टाइम से डिप्रेशन में थी और उसे लग रहा था कि वो अपनी बेटी पर बोझ बन गई है, इसीलिए उसने साकुरा द्वारा दी गई दवाइयाँ लेना बंद कर दिया। और अंत में जब उससे उसका डिप्रेशन बर्दाश्त नहीं हुआ तो उसने जहर खाकर खुदकुशी कर ली। ये सब जानने के बाद किम पूरी तरह से टूट चुकी थी क्योंकि उसने एक बेकसूर इंसान की जान ली थी। साकुरा तो बेचारे उसकी माँ की मदद करने की कोशिश कर रही थी। किम जमीन पर गिर गई और रोने लग गई। बाद में हमने देखा कि पुलिस वहां पहुंच गई और पूरे एरिया की छानबीन करने लगी। किस्मत से उन्हें वहां पर एक नोट मिला जिस पर किम का नाम लिखा हुआ था और उसी की वजह से उन्होंने खूनी को यानी कि किम को अरेस्ट कर लिया। इस मूवी के एंड में शिनिगामी मरी हुई साकुरा के पास हाथ में दो फूल लेकर खड़े थे। उन्होंने खुलासा किया कि किम के नाम वाला वो नोट उन्होंने खुद लिखा था ताकि साकुरा को उसकी मेहनत का फल मिल सके और उसके खूनी को सजा मिल सके।
Thank you for watching guys, और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।